मुंबई हिट एंड रन मामले में सल्मान खान को बरी करने के फैसले के खिलाफ महराश सरकार की याचिका पर सुप्रिम कोट सुनवाई करेगा बॉंबे हाई कोट ने सल्मान खान को हिटें डिन मामले में बरी कर दिया था जिसके खिलाफ महाराश सरकार ने सुप्रिम कोट में अरजी दाखिल की है हाई कोट ने कहा था कि दुरघटना के वक्त सल्मान गाड़ी चला रहे थे और उन्होंने शराब पी रखी थी यह आरोब साबित करने में अभियोजन पक्ष विफल रहा कोट ने सल्मान की सुरक्षा में तैनात पुलिस करमी रविंद्र पार्टिल की गवाही को भी अविश्वसनी अकरार दिया था